तो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग आज क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं 2.64। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है आपसे, कह रहे हैं among the following pairs of orbitals, हमें पेयर दिए हुए हैं ऑर्बिटल्स के, और which will, which orbital will experience the larger effective nuclear charge, कौन सा ऑर्बिटल में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज लग रहा होगा। ठीक है, हमें ऑप्शन भी दिए हुए हैं, तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, वो नेट न्यूक्लियर चार्ज होता है जो कि एक्सपीरियंस किया जाता है इलेक्ट्रॉन के द्वारा। ठीक है, नेट न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, देखिए हमारे न्यूक्लियस में क्या होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं, प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन भी होते हैं लेकिन न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है। यहाँ पर कौ-, कौन घूम रहा होगा, इलेक्ट्रॉन। अब न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को अपने क्या करता है, खींचता है, और जिस अट्रैक्शन फोर्स से खींचता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर चार्ज। ठीक है, लेकिन कुछ न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, देखिए ये भी इलेक्ट्रॉन अंदर शेल वाले इलेक्ट्रॉन होंगे, यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक दूसरे क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन पर अपना अट्रैक्शन फोर्स लगा रहा था वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और जो बचा खुचा नेट, अ, अट्रैक्शन फोर्स होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, net effective, uh, net nuclear charge, यानी उसे हम लोग क्या बोलते हैं, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। समझ में आया आपके? अब कह रहे हैं कि टू एस और थ्री एस में किस पर ज़्यादा न्यूक्लियर चार्ज लग रहा होगा। देखिए अगर हम आप, आपसे पूछें कि इसमें या इसमें किस इलेक्ट्रॉन पर ज़्यादा न्यूक्लियर अपनी ओर तेजी से खींच पा रहा होगा, अट्रैक्शन फोर्स लगा रहा होगा, तो जाहिर सी बात है अंदर इलेक्ट्रॉन है, ये कम दूरी पर तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन, अ, न्यूक्लियस अट्रैक्शन फोर्स लगाएगा तो तेजी से खींचेगा इलेक्ट्रॉन को, ये ज़्यादा दूरी पर चला गया है तो कम अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई हो पाएगा इस पर, कम अपनी ओर, अ, फोर्स से खींच पाएगा। ठीक है, तो इस पर न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा लग रहा होगा, इस पर कम लग रहा होगा, या कह लें नेट न्यूक्लियर चार्ज इस पर ज़्यादा लग रहा होगा, इस पर कम लग रहा होगा। समझ में आया? तो हमसे कहा जा रहा है कि जैसे मान लीजिए न्यूक्लियस है, एक शेल, दो शेल, तीन शेल और चार शेल, जितने शेल होते हैं उसके अंदर उतने क्या होते हैं, सब शेल होते हैं। अब देखिए अगर पहला शेल है तो उसके अंदर एक सब शेल होगा, कौन सा होगा, वन एस होगा। दो सब शेल हैं तो दूसरा शेल है तो दो सब शेल होंगे, कौन कौन, टू एस और टू पी। तीसरा शेल है तीन सब शेल होंगे, कौन कौन, थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी। चौथा शेल है चार सब शेल होंगे, कौन कौन से, फोर एस, फोर पी और फोर डी और फोर एफ। अब देखिए पहले इलेक्ट्रॉन जिसमें जाएगा, जो न्यूक्लियस के ज़्यादा करीब होगा उस पर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा लग रहा होगा। अगर हम बात करें ये टू एस हमारा है तो टू एस पर ज़्यादा लग रहा होगा फोर्स, थ्री एस पे कम लग रहा होगा, थ्री एस दूरी ज़्यादा डिस्टेंस पर है। ठीक है, तो as the distance from nucleus increases, as the distance of electron from nucleus increases, effective nuclear charge क्या होगा, डिक्रीजेस। पहले लिख लेते हैं ये line, as the distance of electron from nucleus increases, effective nuclear charge decreases. समझ में आया आपके? डिस्टेंस जैसे जैसे न्यूक्लियस से इंक्रीज होता जाएगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता जाएगा, डिक्रीज होता जाएगा। तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या किस पर लग रहा होगा, टू एस की थ्री एस पर, टू एस पर लग रहा होगा, जाहिर सी बात है न्यूक्लियस के ज़्यादा नज़दीक होता है दूसरा वाला शेल हमारा, ठीक है। तो effective nuclear charge experience by two S orbital will be greater, ठीक, because it is closer to the nucleus. समझ में आया? तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा, टू एस पर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा लग रहा होगा in comparison to three S. दूसरे में फोर डी है और फोर एफ है, तो पहले इलेक्ट्रॉन हमारा कहाँ जाता है, पहले डी में जाता है, पहले एस में जाता है, उसके बाद पी में, उसके बाद डी में, उसके बाद एफ। तो पहले इलेक्ट्रॉन फोर डी में जाएगा क्योंकि four D closer to the nucleus होगा, इसलिए इस पर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, ज़्यादा होगा। दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा, फोर डी। तीसरा हमारा है थ्री डी और थ्री पी है, तो थ्री पी क्या होता है, थ्री पी भी न्यूक्लियस के ज़्यादा करीब होगा, पहले इलेक्ट्रॉन थ्री पी में जाएगा तो न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर तेजी से खींचेगा, तो इस पर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, ज़्यादा। थ्री पी पे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, ज़्यादा होगा। होपफुली आपको सोल्यूशन समझ में आया हो। समझ में आया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।